Hello everyone, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में हम bteup के लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। ये अपडेट कल के डेट में जारी हुआ, लगभग रात को ये अपडेट जारी हुआ, तो आज हम इसका वीडियो बना रहे हैं। तो जो अपडेट है आपका, दो तीन अपडेट आए हैं, सारे अपडेट आपको एक ही वीडियो में हम बता देंगे। देखिए, सबसे पहले अपडेट है आपका कि ऑनलाइन एग्जाम का new date. New date लगभग बता दिया गया है कब से एग्जाम होगा आपका, लेकिन इसका टाइम टेबल अभी नहीं आया है। तो आपको इस वीडियो में ये पता चलेगा कि ऑनलाइन एग्जाम का new date क्या है। साथ ही सेकंड ये सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर वाले प्रमोट होंगे और प्रैक्टिकल के नाम पर आपका सिर्फ वाइवा होगा। ये सभी अपडेट जो है बिल्कुल प्रूफ के साथ है। तो अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं पूरा अपडेट क्या है। देखिए, सबसे पहला अपडेट जो है आपका यूराइज पोर्टल को लेके है, मतलब कि एग्जामिनेशन फॉर्म को लेके है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये अपडेट जो जारी हुआ है 20 तारीख को जारी हुआ है, मतलब कल के डेट में ये जारी हुआ है। और ये अपडेट किस लिए है, इसमें लिखा जा रहा है ये सम सेमेस्टर परीक्षा जुलाई 2021 की वार्षिक पद्धति परीक्षा जुलाई 2021 केवल अंतिम वर्ष की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले छात्र छात्राओं हेतु परीक्षा आवेदन पत्र यूराइज पोर्टल के माध्यम से भराए जाने के संबंध में। अब आप लोगों को पता ही होगा कि कुछ कॉलेज के टीचर जो हैं स्टूडेंट का वो ऑनलाइन एग्जाम एग्जामिनेशन फॉर्म जो था वो वहाँ से भर के वेरीफाइड कर दिए हैं, लेकिन यहाँ पे ये अपडेट आया है केवल अंतिम सेमेस्टर वाले, मतलब केवल फाइनल ईयर के स्टूडेंट के लिए यह अपडेट है। देखिए, इसमें फिर कह रहा है कृपया अवगत कराना है कि सम सेमेस्टर परीक्षा जुलाई 2021 की वार्षिक पद्धति परीक्षा जुलाई 2021 की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले छात्र छात्राओं हेतु आवेदन पत्र यूराइज पोर्टल के माध्यम से भराए जाने हेतु पोर्टल जो है दिनांक 20 जुलाई से 26 जुलाई तक खोला जा रहा है। मतलब कि आप जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उनके उनको एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के लिए पोर्टल जो है 20 से 26 जुलाई तक खोला जा रहा है। फिर इसमें यही बता रहा है कि आपको कैसे भरना है। देखिए, जो आपका यूराइज पोर्टल पर एग्जामिनेशन फॉर्म वाला ऑप्शन था कुछ दिन पहले नहीं खुल रहा था, लेकिन अब वो खुल रहा है। तो आप जाकर वहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म जो है एग्जामिनेशन फॉर्म भरा गया है कि नहीं भरा गया है। वो कैसे आप चेक करेंगे अभी हम इस वीडियो में आपको आगे बता देंगे। देखिए, सबसे पहले जो स्टेप फॉलो करना है आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के लिए, वो पहला स्टेप है इसमें कि सर्वप्रथम समस्त संस्था एवं छात्र छात्रा को यूराइज पोर्टल पर पंजीकरण, मतलब कि आपको वहाँ पे यूराइज पोर्टल पर आपका आईडी और पासवर्ड होना चाहिए। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, एग्जामिनेशन वाले ऑप्शन पर जाकर एग्जामिनेशन फॉर्म का लिंक प्रदर्शित होगा। वहाँ पर आपको जाने के बाद आपका सिग्नेचर और फोटो वगैरह सब क्या है सबमिट कर देना है। जैसे आपने पिछली पिछले सेमेस्टर में किया था, मतलब फिफ्थ सेमेस्टर में किया था, बिल्कुल वही प्रोसेस करना है। लेकिन अगर आपका एग्जामिनेशन फॉर्म कॉलेज द्वारा वेरीफाइड कर दिया गया है, मतलब भर दिया गया है, तो आपको केवल जाकर चेक करना है, ऐसा कुछ भी नहीं करना है कि मतलब फिर से आपको फ़ोटो वगैरह नहीं अपलोड करना है। तो आगे अब हम आपको बता देते हैं कि आप कैसे चेक करेंगे कि आपका फॉर्म भरा गया है कि नहीं भरा गया है।
देखिए, यहाँ पर कल के डेट में हमने अपना एग्जामिनेशन फॉर्म वेबसाइट पर जाकर खोला था, तो मेरा वेबसाइट पर जाकर खुल गया। तो वहाँ पर आपको जाकर यह देखना है कि यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिख रहा है आपका स्टेटस वेरीफाइड बाय इंस्टीट्यूट, मतलब यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म जो है आपका भरा जा चुका है और स्टेट इंस्टीट्यूट द्वारा वेरीफाई हो चुका है। तो इसके बाद यहाँ पर आपको जाके देखिए नीचे हम आपको दिखा दे रहे हैं, आपके सब्जेक्ट वगैरह और नाम वगैरह सब कुछ दिखेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सिक्स सेमेस्टर दिखा रहा है, branch electrical energy electrical engineering और ईयर सिक्स मतलब छठवें सेमेस्टर का है। तो यही सब आपको जाकर वहाँ पे चेक करना है। और अगर यहाँ पे दिख रहा है कि स्टेटस वेरीफाइड बाय इंस्टीट्यूट, तो आपका एग्जामिनेशन फॉर्म भरा जा चुका है। लेकिन फिर भी आप कॉलेज के संपर्क में रहिए और उनसे जानकारी लेते रहिए कि आपका एग्जामिनेशन फॉर्म भरा जा चुका है कि नहीं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो सब्जेक्ट है इस बार का सिक्स सेमेस्टर का वो सब्जेक्ट भी यहाँ पर शो कर रहा है और बिल्कुल सही है, कोई गड़बड़ी वगैरह इसमें नहीं है। इंस्टॉलेशन I am R E है, देखिए E double T second utilization है, मतलब तीन थ्योरी है, तीन प्रैक्टिकल है और एक प्रोजेक्ट वर्क है। तो मेरा एग्जामिनेशन फॉर्म भरा जा चुका है, तो आप लोग भी इसी प्रकार जाकर चेक कर लीजिए कि आपका एग्जामिनेशन फॉर्म भरा गया है कि नहीं भरा गया है। अब हम दूसरे अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं जो आपके ऑनलाइन एग्जाम का डेट है। देखिए ये न्यूज़ जो है आपको कल के डेट में किसी भी न्यूज़पेपर में आप देख लीजिए, वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये न्यूज़ फेक नहीं है, बिल्कुल सही न्यूज़ है। इसमें देखिए कह रहा है कि पॉलिटेक्निक की सम सेमेस्टर की परीक्षाएँ टली। ये तो आपको पता ही चल गया होगा कि आपका परीक्षाएँ जो है टल गया है, लेकिन देखिए इसमें बता रहा है कि अगला डेट कब तक जारी हो सकता है। देखिए इसमें कह रहा है कि पॉलिटेक्निक संस्थानों में 22 से 29 जुलाई तक होने वाली सम सेमेस्टर की परीक्षाएँ टल गई हैं। परीक्षाएँ अगस्त के दूसरे सप्ताह में कराई जा सकती हैं। आप यहाँ पर देख लीजिए जो new date है आपका, यहाँ से आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपका एग्जाम कब होगा। परीक्षाएँ जो है अगस्त के दूसरे सप्ताह में कराई जा सकती हैं, मतलब समझ सकते हैं कि 10 अगस्त के बाद या फिर 14 अगस्त, दूसरे सप्ताह मतलब 14 अगस्त दूसरे सप्ताह मतलब कि 7 से 14 के बीच में आपका एग्जाम कराया जा सकता है। फिर देखिए इसमें कह रहा है कि पॉलिटेक्निक में पहली बार ऑनलाइन माध्यम से परीक्षाएँ कराई जानी थी। सूत्रों ने बताया कि ऑनलाइन परीक्षा कराने वाली एजेंसियों से आवेदन मांगे गए थे। न्यूनतम तीन आवेदन आने पर ही एक कंपनी का चयन किया जा सकता है, लेकिन परीक्षा कराने के लिए दो कंपनियों ने ही आवेदन किए। ऐसे में परीक्षाएँ टालकर दोबारा टेंडर जारी करके कंपनी तय की जाएगी। देखिए bteup का कुछ समझ में नहीं आता है। यहाँ पर अब देखिए एक बड़ा और एक बड़ी प्रॉब्लम और आ गई है कि यहाँ पर क्या है, फिर से टेंडर फिर से टेंडर कराया जाएगा, तब जाके तो कंपनी तय तय की जाएगी, फिर आपका कहीं ऑनलाइन एग्जाम होगा। फिर इसमें देखिए कह रहा है कि निदेशक प्राविधिक शिक्षा मनोज कुमार ने बताया कि परीक्षा की नए तारीखों, देखिए इसमें कह रहे हैं परीक्षा का नए तारीखों का ऐलान न होने तक संस्थानों में ऑनलाइन पढ़ाई जारी रहेगी। कहने का मतलब है जब का आपका ऑनलाइन एग्जाम नहीं होता है, आपके कॉलेज में ऑनलाइन पढ़ाई जो, जो है जारी रहेगी।
अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमने आपको थंबनेल में बताया था कि सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर वाले स्टूडेंट promote होंगे, तो इसमें आप यहाँ पे बिल्कुल दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे देख सकते हैं promote करने पर हो रहा मंथन। इसमें देखिए बिल्कुल साफ साफ लिखा गया है कि बीते दिनों लखनऊ और कानपुर के शीर्ष अधिकारियों की बैठक हुई थी। बैठक में अंतिम वर्ष सेमेस्टर वाले परीक्षा छात्रों की परीक्षा लेने और अन्य सभी सेमेस्टर के छात्रों को promote करने पर चर्चा की गई थी। छात्रों को promote किस आधार पर किया जाए, इस पर मंथ, अभी मंथन जारी है। तो मतलब कहने का मतलब यही है कि सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर वाले promote हो सकते हैं, लेकिन फाइनल ईयर वाले किसी भी हाल में promote नहीं होंगे, उनको एग्जाम देना होगा। तो हम ज़्यादातर Final year के स्टूडेंट का ही हमारे चैनल है, तो आप Final year के हैं तो अपना तैयारी करते रहिए, आप promote नहीं हो पाएंगे। लेकिन जो सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर वाले स्टूडेंट हैं उनको promote किया जा सकता है, अगर ये तय हो जाएगा कि उनको किस आधार पर promote करना है तो फिर उनको promote किया जा सकता है। अब जो एक न्यूज़ और था कि आपका प्रैक्टिकल के नाम पर वाइवा होगा, तो उस न्यूज़ की भी प्रूफ आपको दिखा देते हैं और वो पूरा न्यूज़ क्या है इसके बारे में ही बता देते हैं आपको। देखिए यहाँ पर वो न्यूज़ है वे कि देखिए इसमें कि जो आपका प्रैक्टिकल एग्जाम है उसके बारे में थोड़ा सा बताया गया है। कह रहा है कि इसमें विभागीय सही नहीं दिख रहा होगा, आपको पढ़ के बता दे रहे हैं। विभागीय सचिव सुनील सोनकर ने सभी कॉलेजों को 21 से 30 तक प्रयोगात्मक परीक्षा कराने का आदेश दिया है। कहने का मतलब है 21 से 30 तक आपका 100% आपका प्रैक्टिकल एग्जाम जो है हो जाएगा। अगर 21 से 30 तक प्रैक्टिकल एग्जाम हो जाता है तो आपका रिजल्ट भी जल्दी ही आएगा, क्योंकि प्रैक्टिकल एग्जाम के नंबर की फीडिंग में ही टाइम लगता है और अगर वो पहले हो जाता है तो आपका जो रिजल्ट है वो जल्दी ही आएगा। तो कहने का मतलब है इन लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं बचा, तो 21 से 30 तक केवल प्रयोगात्मक परीक्षा कराने का आदेश दे दिए हैं और आपका प्रैक्टिकल एग्जाम जल्दी होगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो न्यूज़ हम बता रहे थे आपको कि प्रैक्टिकल के नाम पर सिर्फ वाइवा होगा। ये भी पॉलिटेक्निक का ही न्यूज़ है और इसी न्यूज़ के नीचे दिया गया है। इसमें कह रहा है कि कोरोना की वजह से प्रयोगात्मक परीक्षा में प्रैक्टिकल कराने के नाम पर केवल वाइवा होगा। ऐसे में विद्यार्थी कहीं से भी ऑनलाइन परीक्षा दे सकेंगे। हिवेट पॉलिटेक्निक के प्रिंसिपल डॉक्टर यूसी वाजपेयी ने बताया कि पहली बार हो रही प्रयोगात्मक परीक्षा के लिए कई बदलाव किए गए हैं। कहने का मतलब है जो आपका जो पहले प्रैक्टिकल एग्जाम होता था वैसे एग्जाम नहीं होगा, ऑनलाइन होगा, तो कई बदलाव किए गए हैं। साथ ही इसमें यह भी कह रहे हैं कि जो शिक्षक जिस विषय को पढ़ाते हैं उनसे उस विषय का उस विषय के छात्रों की प्रयोगात्मक परीक्षा नहीं ली जाएगी। कहने का मतलब जो टीचर जो सब्जेक्ट पढ़ाते हैं उसका प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं ले पाएंगे। प्रैक्टिकल के नाम पर सिर्फ वाइवा होगा, इसका यही मतलब है कि प्रैक्टिकल आपका नहीं होगा, केवल वाइवा होगा। ऑनलाइन माध्यम से तो वाइवा ही कराया जा सकता है। इसलिए अभी तक तो मेरे कॉलेज में ना तो प्रैक्टिकल फाइल ना तो प्रोजेक्ट वर्क कुछ नहीं बनवाया जा रहा है, जबकि आप देख सकते हैं तेईस इक्कीस तारीख से आपका प्रैक्टिकल एग्जाम है। तो यही उम्मीद है कि प्रैक्टिकल नहीं होगा आपका, केवल ऑनलाइन माध्यम से वाइवा कराया जाएगा। तो देखिए आज यही आपका जो अपडेट था मुझे मिला था, हम लोग हमने आपको बता दिया। तो अब मिलते हैं हम अगले वीडियो में।